हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं mold tek packaging लिमिटेड। ये जो शेयर है मार्केट में अवेलेबल है और इसमें हम देखेंगे कि क्या इसका रेजिस्टेंस है, क्या इसका सपोर्ट है, क्या मार्केट में पैसा लगाना चाहिए, इसके मार्केट में क्या पैसा लगाना चाहिए, अगर लगाना चाहिए तो कहाँ लगाना चाहिए, अगर निकालना है तो कहाँ निकालना है, तो क्या इसके वीकनेस है, क्या इसके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं, ये आज हम जानेंगे। क्या मार्केट अभी इसका जो चल रहा है वो सही जगह पे चल रहा है कि नहीं, ये सारी चीज़ें भी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो इस वीडियो में बने रहिए, जो भी चीज़ें हम बताएंगे आप उसको ध्यान से देखिए और सुनिए। अगर आप आधा वीडियो देखते हैं तो आपको समझ में नहीं आएगा, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं। mold tek packaging लिमिटेड ये एक पैकेजिंग का डिपार्टमेंट है जिसमें ढेर सारे प्रोडक्ट्स हैं, जैसे आप कोई कोन हो गया या फिर ये इस तरीके का इन्होंने पैकेजिंग काफ़ी कई मॉडल में बना के रखा है, जैसे ये round packaging, square packaging, sweet box packaging, ice cream packaging. इस पे क्या है कि ये ब्रांड, जैसे ये बस पैकेजिंग बनाता है और इसके ऊपर लेबल्स, जैसे मान लीजिए आपकी कोई कंपनी है तो ये लग जाएगा और ये सप्लाई हो जाएगा, तो ये आपकी कंपनी के नाम से हो जाएगा। पैकेजिंग डिपार्टमेंट है, एक पैकेजिंग बनाती है। तो इसके काफ़ी सारे कस्टमर्स भी हैं, जैसे आप देखेंगे यहाँ पे इसके ढेर सारे क्लाइंट हैं, ये भी हम देख लेते हैं क्लाइंट कौन-कौन से हैं। यहाँ पे आप देखोगे तो इनके क्लाइंट्स आप यहाँ पे देख पा रहे हो, आ, पार्ले, पेप्सी, ये सारी जितनी भी ऑल क्लाइंट्स अगर हम यहाँ पे क्लिक करके देखें, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे 34 इयर्स का एक्सपीरियंस है, 9 ISO certified है और BSE NSE में ये लिस्टेड है। यहाँ पे क्लाइंट्स, यहाँ पे आप देखोगे तो इनके इतने सारे क्लाइंट्स हैं, इसमें ITC, P&G, Cadbury, Himalaya, M, Amul, Nestle, Unilever, Dabur, ये सारी कंपनियां इनके साथ टाई अप हैं। मतलब ये जो पैकेजिंग इनकी आती है वो यही कंपनी मैन्युफैक्चर करके इनको सप्लाई करती है, फिर ये वही लेबल लगा के, अपना लेबल लगा के ये मार्केट में सप्लाई कर देते हैं। कितनी बड़ी-बड़ी कंपनियां इनसे प्रोडक्ट्स लेती है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि ये कंपनियां इनके साथ जुड़ी हैं और इनसे ये प्रोडक्ट लेती हैं। तो चलिए अब आ जाते हैं मार्केट में। यहाँ पे आप देखोगे इसकी जो मार्केट कैप है वो 3225 का मार्केट कैप है और इसकी जो करंट प्राइस चल रही है, यानी कि आज के डेट में अगर आप देखो तो 974 का यहाँ पे एक शेयर का प्राइस है यहाँ पे, और ये हाई लगा के आया है 1058 का और लो लगाया है 501 का। तो आप यहाँ पे देखोगे बुक वैल्यू इसकी है 140 और डिविडेंड यहाँ पे 0.62 का डिविडेंड आपको यहाँ पे मिल रहा है और फेस वैल्यू है 5 रुपये का।
और आ जाते हैं नीचे थोड़ा सा हम। एक ईयर में आप देखो अगर यहाँ पे जो 50 मूविंग एवरेज यहाँ पे आप येलो कलर का देख पा रहे हो, यहाँ पे इसके ऊपर अभी मार्केट चल रहा है, तो यानी कि ये थोड़ा सा रिस्की है। अभी हम आप, आपको आगे और अच्छे से क्लियर करके बताएंगे। अभी हम आ जाते हैं इसके प्रॉफिट और लॉस पे। तो यहाँ पे आप देखोगे दो, जून 2022 में 208 का इन्होंने सेल्स किया है और प्रॉफ जो भी इनका एक्सपेंस हुआ है 171 का इनका एक्सपेंस हुआ है, यानी कि टोटल जो परसेंटेज में अगर तब देखें तो 18% का इन्होंने प्रॉफिट किया है, जिसमें से टैक्स दे दिया है और उसके बाद नेट प्रॉफिट हुआ है इनका 22। तो अगर आप ऐसे देखो मार्च में इतने का प्रॉफिट, यानी कि ये देखिए बढ़ते हुए क्रम में यहाँ पे देखिए आप जून 2019 में 11, फिर दो हज़ार, सितंबर 2019 में 11, दिसंबर 2019 में 9, फिर मार्च, फिर यहाँ से देखिए आप यहाँ से टर्निंग पॉइंट हुआ है। जून में 2 था, सितंबर 2020 में 14, फिर यहाँ 15, 18, 12, 18, 17, 17, 22, यानी कि अब देखिए इनका ना प्रॉफिट जो है वो बढ़ते जा रहा है। और यहाँ पे सेल्स भी आप देखो, यहाँ पे ये वाली लाइन जो है वो सेल्स की है, तो यहाँ सेल्स भी बढ़ते जा रहा है। जैसे जैसे सेल्स बढ़ रहा है वैसे वैसे इनका प्रॉफिट यहाँ पे बढ़ते जा रहा है। आपको इस चीज़ के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो अब आ जाते हैं इसके चार्ट के ऊपर। चार्ट में अगर आप देखो यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे ये देखने को, मैं इसको फुल स्क्रीन कर देता हूँ। चार्ट में अगर आप देखो यहाँ पे तो वन डे का चार्ट है ये, और ये यहाँ पे इस लाइन के ऊपर ट्रेड कर रहा है अभी, ठीक। तो अभी जो इसका हायर हाई, यानी कि ये अभी अपना जो भी इसका हाई था इसको ये ब्रेक करके एक नया हाई बना करके नीचे ट्रेड कर रहा है। तो अभी जो इसका सपोर्ट बन चुका है, जो सपोर्ट जिसको बोलेंगे हम, वो हो गया है ये 860 का सपोर्ट हो गया यहाँ पे। अब मार्केट क्या करेगा ना कि अचानक से इतना ऊपर नहीं जाएगा। अभी क्या है कि एक रिटेस्ट करने यहाँ पे आएगा 880 के आसपास, तो आपको ना वेट करना है। अगर आप चाहते हो ये परचेस करना तो आपको वेट करना है इस लेवल तक, और जैसे ही मार्केट इस लेवल को टच करके यहाँ से ऊपर जब बढ़ने लगे इस, इस लेवल के आसपास, तब आपको इसको परचेस करना है। अदरवाइज़ अभी परचेस करने की हमको तो ज़रूरत नहीं लग रही है, क्योंकि मार्केट एक बार रिटेस्ट करेगा और ये पीली वाली लाइन के पास आएगा। देखिए क्या होता है ना, मार्केट अभी इतना ऊपर यहाँ से गई है ना, यहाँ से इतना ऊपर गई है, फिर वापस से इसी पीली लाइन पे आई है, तो वैसे ही सेम कंडीशन आप देखो यहाँ पे एक ही बार मार्केट ऊपर बढ़ा है, जैसे यहाँ बढ़ा है ऐसे बढ़ा है, फिर कंसोलिडेट किया है, फिर यहाँ पे ऊपर जाके फिर वापस ऊपर जाके फिर यहीं पे आ गया है। तो यहाँ पे आपको मार्केट दिखेगा आने वाले दिनों में। उसके बाद जो टारगेट रहेगा वो रहेगा, पहला टारगेट रहेगा आपका ये हायर हाई, यानी कि दस इकसठ का हाई रहेगा, ये लेवल रहेगा। और मार्केट अगर यहाँ पे इस लेवल को सपोर्ट नहीं कर पाता है, अगर बाय द वे मार्केट यहाँ पे रेड कैंडल बढ़िया फॉर्म कर देता है और सपोर्ट नहीं कर पाता है तो क्या होगा ना, तो उसके बाद नीचे का जो लेवल है वो हम आपको बता दे रहे हैं। नीचे जो लेवल है वो तगड़ा सपोर्ट तो नहीं है, पर यहाँ पे ये लेवल हो जाएगा नीचे के साइड में, और अगर इसको भी ब्रेक कर देता है तो दूसरा लेवल हो जाएगा ये, आपको हम बता देते हैं ये 544 के आसपास का दूसरा लेवल है डाउन साइड, और ऊपर साइड का आपको एक लेवल है दस इकसठ। अगर इसके ऊपर क्लोज करेगा तो काफ़ी अच्छा मूव देखने को मिलेगा। तो अभी जो मार्केट सस्टेन यहाँ पे कर रहा है धीरे धीरे, तो यहाँ पे कंसोलिडेट होने दीजिए एक से दो दिन, उसके बाद जब मार्केट यहाँ आएगा तब सपोर्ट ले लेगा इस लेवल पे, तो ही आपको परचेस करना है, अदरवाइज़ इंतज़ार करना है। तो आज का वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।